नमस्कार लिसनर्स, मैं डॉक्टर सरिता सोनी आज आपसे सेकेंडरी के सोशल साइंस सब्जेक्ट के LESSON 17 India A WELFARE STATE मतलब भारत एक कल्याणकारी राज्य के विषय में बात करेंगे। हमारे पिछले सेशंस में हमने LESSON 15 में संवैधानिक मूल्य एवं भारत की राजनैतिक व्यवस्था पर बात की थी और हमने ये जाना था कि संविधान कैसे बना और उसकी क्या विशेषताएँ हैं। साथ ही हमने भारत में संघीय प्रणाली को भी समझा था। हमारे LESSON 16 में हमने मौलिक अधिकार और कर्तव्यों के विषय में समझा था। आज के इस सेशन में हम जिन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे वो हैं भारत एक कल्याणकारी राज्य कैसे है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व कौन-कौन से हैं, नीति निर्देशक सिद्धांतों की श्रेणियां क्या हैं, ये क्या होते हैं, मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के बीच में क्या अंतर है, कल्याणकारी राज्य के उद्देश्य क्या हैं और ये नीति निर्देशक जो सिद्धांत हैं वो कैसे इनको पूरा करते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिन पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। हमारी जो सोशल साइंस की किताब है उसमें आपने देखा होगा कि हमारा जो ये लेसन है, LESSON 17, वो एक छोटे से उदाहरण से शुरू होता है जिसमें दो मित्र एक शहर में जाते हैं जहाँ पे उनका एक छोटा सा रिक्शे से एक्सीडेंट हो जाता है। उसमें से एक दोस्त अपने दोस्त को जिसको चोट लगी है वो एक हॉस्पिटल में, सरकारी अस्पताल में लेके जाता है जहाँ पे उसका इलाज होता है। तब तक वो अपने एक रिश्तेदार को वहाँ पे फ़ोन करके बुलाता है और डॉक्टर आके उसको बताता है कि सब कुछ ठीक है और वो लोग अब प्राथमिक उपचार के बाद जा सकते हैं। इस उपचार के लिए उन्हें कोई ज़्यादा शुल्क नहीं देना पड़ता, एक मिनिमम भुगतान करके वो वहाँ से जाते हैं। तो उन बच्चों के मन में एक ये सवाल आता है कि ये किस तरह से संभव हुआ। तो इस उदाहरण के साथ ही हमें इस लेसन को समझने में आसानी होगी कि जो भारत है वो कल्याणकारी राज्य कैसे है और कल्याणकारी राज्य की अवधारणा होती क्या है।
तो हमारे संविधान में भारत को एक कल्याणी, कल्याणकारी राज्य के रूप में वर्णित किया गया है। ये सरकार की एक अवधारणा है जिसमें राज्य अपने नागरिकों के आर्थिक और सामाजिक कल्याण के संरक्षण और संवर्धन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दूसरा, कल्याणकारी राज्य अवसर की समानता, मतलब सभी नागरिकों को समान अवसर मिले और धन के समान वितरण, मतलब मार्केट में मनी का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, के सिद्धांतों पर आधारित होता है। यह उन लोगों के लिए सरकारी ज़िम्मेदारी पर भी ध्यान केंद्रित करता है जो अच्छे जीवन के न्यूनतम प्रावधानों का लाभ उठाने में असमर्थ हैं, मतलब जिनके पास सभी सुविधाएँ नहीं हैं, ये उनके लिए कार्य करने का प्रयास करता है। इस प्रणाली के तहत अपने नागरिकों के कल्याण के लिए कार्य करना राज्य की ज़िम्मेदारी है। मतलब इसमें राज्य ये ध्यान रखता है कि उसके अंतर्गत रह रहे सभी नागरिकों को सभी सुविधाएँ, सभी अवसर प्राप्त हों। हम सभी जानते हैं कि आज़ादी से पहले भारत एक कल्याणकारी राज्य नहीं था। ब्रिटिश शासन को लोगों के कल्याण की रक्षा या उसको बढ़ावा देने में कोई दिलचस्पी भी नहीं थी। उसने जो कुछ भी किया वो अपने ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार के हितों को ध्यान में रखते हुए किया, ना कि भारत के लोगों के हितों में। जब भारत को स्वतंत्रता मिली तो हमारे सामने बहुत सारी समस्याएँ और चुनौतियाँ भी थीं। सामाजिक और आर्थिक असमानता व्यापक थी। आर्थिक रूप से भारत की जो स्थिति थी वो दयनीय थी, बहुत ख़राब थी। सामाजिक रूप से भी भारत कई समस्याओं से जूझ रहा था। हमारे समाज में कई तरह की असमानताएँ थीं और समाज के सभी कमज़ोर वर्ग जैसे महिलाएँ, दलित, बच्चे जीवन यापन की बुनियादी साधनों से वंचित थे। हमारे जो संविधान निर्माता थे उनको इन सभी समस्याओं के बारे में अच्छी जानकारी थी, इसीलिए उन्होंने ये तय किया कि हमारा जो भारत है वो एक कल्याणकारी राज्य होगा। तो आइए अब जानते हैं कि कल्याणकारी राज्य क्या है। हमारा जो भारतीय संविधान है इसकी प्रस्तावना में भारत को संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में वर्णित किया गया है और संविधान में भारत के लोगों के सामाजिक और आर्थिक कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए दो विशिष्ट प्रावधान भी किए गए हैं, जिनमें से एक है मौलिक अधिकार और दूसरा है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत।
हमारे संविधान में भाग तीन में वर्णित हमारे जो मौलिक अधिकार हैं वो एक गारंटी के रूप में कार्य करते हैं। मतलब जो हमारा संविधान है वो हम सभी भारतीय नागरिकों को छह तरह के मौलिक अधिकार देता है, जैसे कि समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के खिलाफ अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार और संवैधानिक उपचार का अधिकार। ये जो सभी अधिकार हैं ये व्यक्तिगत अधिकार हैं जिन्हें आमतौर पर उदार लोकतंत्र के संविधानों में शामिल किया गया है। इनमें से कुछ महत्वपूर्ण अधिकार हैं, जैसा कि अभी आपको बताया, समानता के अधिकार के अंदर अंतर्गत कानून के समक्ष समानता, स्वतंत्रता के अंतर्गत भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और शांतिपूर्ण सभा, धर्म की स्वतंत्रता एक महत्वपूर्ण फ्रीडम है जो हमें संविधान द्वारा दी गई है, और नागरिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए संवैधानिक उपचार का अधिकार। लेकिन ये काफ़ी नहीं था। भारतीय नागरिकों को आर्थिक और सामाजिक विकास के अवसरों की भी आवश्यकता थी। यही कारण है कि भारतीय संविधान निर्माताओं को ये पता था कि यदि यदि सभी मौलिक अधिकारों को सही मायने में वो लागू भी कर देते हैं तो भी भारतीय लोकतंत्र के जो लक्ष्य हैं वो तब तक नहीं प्राप्त किए जा सकते जब तक कि भारत के लोग सामाजिक और आर्थिक अधिकारों का लाभ नहीं उठाते। मतलब जो आम नागरिक हैं, जो आम जनता है, अगर वो सामाजिक और आर्थिक रूप से सुदृढ़ नहीं होगी तो इन अधिकारों का वो लाभ सही तरह से नहीं उठा पाएँगे। वे भारतीय राज्यों की क्षमता की सीमाओं से भी अवगत थे। हमारे जो भारतीय राज्य थे वो लगातार विदेशी विदेशी शासन से स्वतंत्रता के बाद सामाजिक और आर्थिक विकास के निचले स्तर पर थे। इसीलिए नीति निर्देशक सिद्धांत का निर्माण किया गया, जिसके अंतर्गत भारतीय नागरिकों को आर्थिक और सामाजिक विकास के अवसर प्रदान करने के लिए राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को अपनाया गया। हमारे जो ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, इनको संविधान में भाग चार में एक अलग अध्याय के रूप में भी शामिल किया गया है।
आइए अब जानते हैं कि जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, इनकी विशेषताएँ क्या-क्या हैं, इनके फीचर्स क्या हैं। जो ये नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, ये भारत की केंद्र और राज्य सरकारों के लिए दिशा निर्देश हैं। मतलब ये केंद्र और राज्य दोनों ही सरकारों को सहायता करते हैं अपनी नीति निर्धारण करने के लिए, जन कल्याण के कार्यों को करने के लिए। दूसरा, ये गैर न्याय योग्य हैं। ये सच है कि भारत के संविधान के ये प्रावधान जो हैं वो गैर न्याय योग्य हैं, जिनका अर्थ ये है कि ये किसी भी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। लेकिन सिद्धांतों को देश, देश के शासन में मौलिक माना जाता है। देश में न्यायपूर्ण समाज की स्थापना के लिए कानून बनाने में इन सिद्धांतों को लागू करना केंद्र और राज्य दोनों सरकारों का कर्तव्य है। ये जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, ये आयरलैंड के संविधान में बताए गए निर्देशक सिद्धांतों से प्रेरित हैं और गांधीवादी दर्शन के सिद्धांतों से भी इनमें प्रेरणा ली गई है। इसके अलावा ये सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की भी स्थापना करते हैं। जो नीति निर्देशक सिद्धांतों का उद्देश्य है, जो पहला उद्देश्य है, वो यही है कि जो हमारा समाज है उसमें सभी लोगों को समान अवसर मिले और एक अच्छे लोकतंत्र की स्थापना संभव हो सके। और उसके अलावा जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, ये बेसिकली सरकारों का जो प्रदर्शन है वो किस तरह से कार्य कर रही हैं जन कल्याण के, उसको मापने का भी एक मापदंड के रूप में कार्य करते हैं। तो इस तरह से जो नीति निर्देशक सिद्धांतों की विशेषताएं हैं वो ये है कि सबसे पहले वो केंद्र और राज्य सरकारों के लिए दिशा निर्देश है, दूसरा ये गैर न्याय योग्य है, तीसरा ये आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है और महात्मा गांधी के दर्शन से भी कुछ सिद्धांतों में प्रेरणा ली गई है। उसके अलावा ये सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना के लिए कार्य करती है, उसके लिए हमेशा प्रगतिशील रहती है और साथ ही ये सरकारों के प्रदर्शन को मापने का एक मापदंड भी है। अब हम बात करेंगे कि जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं ये कितने प्रकार के होते हैं। ये जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं ये बेसिकली सामाजिक और आर्थिक समानता को बढ़ावा देने वाले सिद्धांत, क्योंकि इनका नीति निर्देशक सिद्धांतों का जो पहला उद्देश्य है वो यही है कि समाज में सामाजिक और आर्थिक समानता हो। जो राज्य है या केंद्र सरकार है उनके जो कार्य हों वो अपने राज्यों में सामाजिक और आर्थिक समानता को बढ़ावा देने वाले कार्य करने वाले हों।
दूसरी तरह के जो सिद्धांत हैं वो गांधीवादी विचार से संबंधित है। जैसा कि आपको बताया कि अभी, अभी बताया कि जो गांधीवादी सोच थी, अहिंसा की, सद्भावना की, उनसे जो विचार प्रेरित हैं, जो सिद्धांत प्रेरित हैं, उनको गांधीवादी सिद्धांत कहा जाता है। उसके अलावा तीसरी कैटेगरी है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित सिद्धांत, मतलब इंटरनेशनल पीस और सेफ्टी। हमें अपने आसपास की जो डिफरेंट कंट्रीज़ है, जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, हमारे जो पड़ोसी राज्य देश हैं, उनके साथ हमारे संबंध हम कैसे बनाएं, उनको कैसे मेंटेन रखें, इसके लिए भी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को बनाया गया है। उसके अलावा कुछ और भी सिद्धांत हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं। तो अब हम ये जानेंगे कि जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं वो कितने प्रकार के होते हैं और उसके अंतर्गत राज्य और केंद्र के सरकारों को किस तरह के कार्यों को करना होता है। जिन सिद्धांतों की हमने बात करी, जैसा कि हमने जाना कि कुछ सिद्धांतों का जो संबंध है वो सामाजिक और आर्थिक विकास से है, कुछ का संबंध गांधीवादी चिंतन से है और कुछ का संबंध विदेशी नीति से है। संविधान उन्हें विभिन्न शीर्षों के अंतर्गत वर्गीकृत नहीं करता है, लेकिन हमारी बेहतर समझ के लिए हम खुद उन्हें विशिष्ट श्रेणियों के अंतर्गत वर्गीकृत कर सकते हैं। जैसा कि अभी हमने देखा, सामाजिक और आर्थिक समानता को बढ़ावा देने वाले सिद्धांत, गांधीवादी विचार से संबंधित सिद्धांत, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित सिद्धांत और उसके अलावा कुछ और सिद्धांत हैं जो विविध सिद्धांतों की श्रेणी में आते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, पहले सिद्धांत है सामाजिक और आर्थिक, जिसके अंतर्गत राज्य और केंद्र सरकारों को सामाजिक और आर्थिक न्याय की स्थापना के लिए कार्य करना होता है। दूसरी तरह के सिद्धांत है गांधीवादी, जो महात्मा गांधी जी द्वारा प्रतिपादित आदर्शों पर आधारित हैं और उसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित सिद्धांत और विविध सिद्धांत, जो बेसिकली यूनिफॉर्म सिविल कोड, पर्यावरण और अंतर्राष्ट्रीय सिद्धांतों पर आधारित हैं। तो अभी हमने जितनी भी बात की वो बेसिकली ये जाना कि जो हमारा आ, भारत है वो एक कल्याणकारी राज्य कैसे है और कल्याणकारी राज्य बनाए रखने के लिए क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं। अब हम यहाँ पे एक छोटा सा विराम लेंगे और वापस आकर हम ये जानेंगे कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के कितने प्रकार होते हैं और ये किस तरह से कार्य करते हैं। नमस्कार।